तो class 10th का सिलेबस आ चुका है 2022 से 23 सेशन का। तो अगर आपको कोई भी दिक्कत है तो आप हमारे WhatsApp Group से ज्वाइन हो सकते हैं। WhatsApp Group से ज्वाइन होने के लिए आप हमें eight five zero seven triple four eight two three पर मैसेज करें और लिखें सेशन अपना लिख दें और ज्वाइन हो जाए जल्द से जल्द। तो चलिए इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि class 10th में जो इंग्लिश का सिलेबस आया है उसमें आपको कितने बुक्स पढ़ने हैं और कौन-कौन से बुक्स पढ़ने हैं और उस बुक्स में कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, यानी class 10th English का सिलेबस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए पहले बता देता हूं कौन-कौन से आप बुक पढ़ेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको चार बुक्स आपको पढ़ने हैं। एक आपको फर्स्ट फ्लाइट, ये आपका एनसीईआरटी पब्लिकेशन का ही आता है first flight, first flight book. फिर आपका दूसरा आता है footprint Without Feet, ये भी आपको एनसीईआरटी पब्लिकेशन का ही आता है। ये दोनों एनसीईआरटी पब्लिकेशन के ही आते हैं। फिर आपको ग्रामर पढ़ना है तो ये ग्रामर आप कोई सा भी बुक ले सकते हैं। ग्रामर में मैं आपको पोर्शन भी बताऊंगा कि इसमें क्या क्या कौन कौन से टॉपिक पढ़ने हैं class 10th में। फिर आपको लेटर राइटिंग और पैसेज, ये आपको एक बुक लेना होगा लेटर राइटिंग और पैसेज के लिए। ये दोनों एक ही में भी, एक बुक में भी ले सकते हैं, एक ही बुक में लीजिएगा तो अच्छा रहेगा। तो इतने सारे आपको बुक्स पढ़ने हैं। तो च-, यहाँ पर आप नीचे में देख सकते हैं ग्रामर में, ग्रामर में आप यहाँ पर देख सकते हैं टेंस पढ़ना है, मॉडल्स पढ़ना है, सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कर्ड पढ़ना है, रिपोर्टेड स्पीच, रिपोर्टेड स्पीच में आपको command and request, statement, question and determiners पढ़ना है। तो इतने सारे आपको ये टॉपिक्स जो टेंस, टेंस मॉडल्स ये सब पढ़ने हैं आपको ग्रामर में। फिर आपका आता है बुक से, तो बुक से यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट फ्लाइट का जो बुक है इससे आपको सात चैप्टर पढ़ने हैं। A letter to God, Nelson Mandela, long walk to freedom, two stories about flying from the diary of Anne Frank, glimpse of India, Mijbil the otter, madam rides the bus. और उसी बुक से यहाँ पर दो और चैप्टर है, यानी कि टोटल आपको नौ चैप्टर पढ़ने हैं the flight से। और फिर ये तो प्रोज का चैप्टर था, और फिर आता है आपका पोयम। पोयम में भी आपको दस चैप्टर पढ़ने हैं, तो यहाँ पर दसों चैप्टर है। फिर आपका आता है footprint Without Feet, इस बुक से आपको नाइन चैप्टर पढ़ने हैं। Dreams of surgery, the thief story, the midnight visitor, a question of trust, footprint Without Feet, the making of a scientist, the necklace Bholi, the book that saved the earth. तो फुटप्रिंट से आपको नाइन चैप्टर पढ़ने हैं।
तो ये था आपका इंग्लिश का फुल सिलेबस। अगर आपको कोई भी दिक्कत आता है तो आप मेरे व्हाट्सएप पर ज़रूर मैसेज करें।